आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
नमस्कार दोस्तों, प्रश्न है निम्नलिखित को परिभाषित करें तथा प्रत्येक का एक उदाहरण दें। तो दोस्तों हमें निम्नलिखित की परिभाषा देनी है और एक एक उदाहरण बताना है। तो पहला दिया गया है आभासी फल, दूसरा है वास्तविक फल, तीसरा है अनिषेचन जनित फल और चौथा और आखिरी विकल्प है बहुभ्रूणता। तो दोस्तों बात करें अगर पहले की तो आभासी फल, ठीक है। तो दोस्तों जब क्या होता है कि निषेचन के पश्चात फल का विकास, ठीक है, फल का विकास अंडाशय के अलावा, ठीक है, अंडाशय के अलावा अन्य किसी भाग से होता है, ठीक है, अलावा अन्य किसी भाग से होता है, ठीक है, तो इस प्रकार का जो फल होता है उसे आभासी फल कहा जाता है। और दोस्तों इसका उदाहरण है सेब, और सेब में जो फल होता है, ठीक है, वह किससे विकसित होता है? पुष्पासन से, ठीक है। दोस्तों दूसरा हमें क्या दिया गया है? वास्तविक फल, ठीक है। तो आइए दोस्तों बात करते हैं वास्तविक फल की, ठीक है। तो दोस्तों वास्तविक फल में क्या होता है कि फल का विकास, ठीक है, फल का विकास किससे होता है? अंडाशय से होता है, ठीक है। और दोस्तों बात करें अगर उदाहरण की, तो दोस्तों जो बेर का फल होता है, ठीक है, यह अंडाशय से विकसित होता है। अब हम बात करते हैं तीसरा अनिषेचन जनित, ठीक है, अनिषेचन जनित फल की, ठीक है। तो दोस्तों इस प्रकार के फल में क्या होता है कि जो अंडाशय होता है, ठीक है, जब अंडाशय बिना निषेचन के, ठीक है, क्या हो जाता है, नर बिना निषेचन यानी कि नर तथा मादा युग के सम्मेलन के या संलयन के फल में परिवर्तित हो जाता है, ठीक है, तो इसे क्या कहते हैं? अनिषेचन जन, अनिषेक जनन कहा जाता है। और इस प्रकार का जो फल बनता है उसे अनिषेक जनित फल कहते हैं। और दोस्तों अनिषेक जनित फल के उदाहरण की अगर बात करें तो इसका उदाहरण होता है केला, ठीक है। और चौथा क्या है? बहुभ्रूणता। तो आइए दोस्तों बात करते हैं बहुभ्रूणता की, ठीक है। तो दोस्तों जब बीज, जब क्या होता है, बीज के, ठीक है, जब बीज में एक से अधिक भ्रूण होते हैं, ठीक है, एक बीज में एक से अधिक भ्रूण भ्रूण की उपस्थिति, ठीक है, क्या कहलाती है? बहुभ्रूणता कहलाती है। और दोस्तों बात करें अगर बहुभ्रूणता की, तो दोस्तों इसका उदाहरण है नींबू। धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET, I I T, JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।